गुड मॉर्निंग बच्चों। चलिए देखिए, आज हम लोग पढ़ेंगे प्रीपोजिशन के कुछ और पार्ट्स जो हमने अभी नहीं पढ़े हैं या हमसे छूटे हुए हैं, जैसे विथ और बाई का प्रयोग। तो विथ और बाई का प्रयोग कहाँ होता है और कैसे होता है? देखिए, विथ का प्रयोग कहाँ होता है, लिखा है मैंने अभी कि किसी इंस्ट्रूमेंट को दिखाता है जिसका कार्य को करने में प्रयोग किया जाता है। ऐसा नहीं है कि किसी भी इंस्ट्रूमेंट के पहले विथ का प्रयोग होगा। इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग वहाँ होगा जिस इंस्ट्रूमेंट या जिस किसी भी औजार से हम क्या कर रहे हो, अपना कार्य कर रहे हो, कार्य में उसका रोल होगा, उसका, उसके द्वारा किया जा रहा होगा, कार्य के द्वारा, कार्य मतलब जिस इंस्ट्रूमेंट से हो रहा होगा, तभी हम किसका प्रयोग करेंगे, विथ का प्रयोग करेंगे। जैसे हमने लिखा he wrote a letter with her pen. Mostly लोग इसको क्या करते हैं, he wrote a letter by her pen, ठीक है, या he wrote a letter by pen, ये भी लिख देते हैं, लेकिन वो गलत माना जाता है। गलत इसलिए माना जाता है क्योंकि पेन जो है वो औजार है और औजार से पहले विथ का प्रयोग होता है, क्योंकि जो लेटर लिखा जा रहा है यहाँ पे वो पेन से लिखा जा रहा है और पेन एक औजार है। फिर बाई के प्रयोग की बात करें तो बाई का प्रयोग किसी कार्य को करने वाले के लिए आता है, मतलब कि जो कार्य कर रहा हो, जिसके द्वारा कार्य हो रहा हो, उसके लिए क्या आता है, बाई आता है। जैसे ये मोस्टली पैसिव वॉइस में दिखता है, जैसे कि Ravan was killed by Ram, तो राम के द्वारा रावण को मारा गया, ठीक है। उसके आगे देखिए हमने क्या बताया कि Ravan was killed by Ram, मतलब कि रावण की हत्या राम के द्वारा की गई। तो यहाँ पे राम के द्वारा मैंने क्या लिखा है, बाई का प्रयोग किसी कार्य को करने वाले के लिए आता है। तो काम कौन कर रहा है, राम कर रहे हैं, और रावण, देखिए ये पैसिव वॉइस भी है, इसका एक्टिव वॉइस होता है राम किल्ड रावण, तो उसका पैसिव वॉइस बना Ravan was killed by Ram mostly, इसीलिए हमने कहा पैसिव वॉइस में भी इसका प्रयोग होता है। जैसे he was killed by a robber with a gun, देखिए पहले गन, गन एक वस्तु है, गन एक ऑब्जेक्ट है जिसके द्वारा किल्ड किया गया, तो उसके लिए विथ लगा। और यहाँ पे काम क्या हो रहा है, मारने का, तो बंदूक के द्वारा मारा गया तो बंदूक के लिए विथ, तो किसके द्वारा मारा गया, कौन किया काम, किस कार्य को, जब मैंने यहाँ पे लिखा कि बाई का प्रयोग किसी कार्य को करने वाले के लिए, देखिए और यहाँ पे क्या है, किसी कार्य को करने में प्रयोग किया जाता है, जिस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया गया उसके लिए विथ, और जिसके द्वारा किया गया उसके लिए बाई। तो यहाँ पे किया किसके द्वारा गया, रॉबर के द्वारा, तो बाई का प्रयोग हुआ, और किस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा किया गया, गन के द्वारा किया गया, तो उसके लिए विथ का प्रयोग हुआ है। देखिए इसके आगे देखिए तो बाई के अन्य प्रयोग भी बता रहा है, जैसे कि बाई का प्रयोग पास के अर्थ में, तक के अर्थ में, से के अर्थ में या शपथ प्रतिज्ञा लेने के अर्थ में भी किया जाता है। जैसे कि हमने लिखा ही सैट बाई मी, मतलब कि वो बैठा, बाई मी मतलब कि मेरे पास, बाई मी का मतलब क्या हुआ, मेरे पास बैठा। सेकेंड वन है I shall return by three o'clock, कि मैं तीन बजे तक लौट जाऊंगा, आऊँगा। तीन बजे तक के अर्थ में किसका प्रयोग हो रहा है, बाई का प्रयोग हो रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए he is a Brahmin by caste, तो कास्ट के द्वारा, धर्म के द्वारा, जाति के द्वारा, जाति के द्वारा क्या है, वह जाति से, सॉरी जाति से वह क्या है, ब्राह्मण है, तो बाई कास्ट का प्रयोग किया गया से के अर्थ में, जाति से, ठीक है। फिर लिखा है आई स्वेयर बाय गॉड, मैं प्रतिज्ञा लेता हूँ, बाई गॉड भगवान की शपथ लेता हूँ, तो भगवान की शपथ के लिए भी इसका प्रयोग होता है, बाई का प्रयोग होता है। इसके बाद आगे हम लोग देखते हैं बिसाइड और बिसाइड्स। देखिए इसके बाद हम लोग देख रहे हैं बिसाइड और बिसाइड्स का प्रयोग देखें तो बिसाइड का अर्थ कहाँ होता है, बाय the side of, जैसे बिल्कुल नज़दीक के अर्थ में, जैसे कि मेरे ही जस्ट बगल में हो, जैसे कि your cow was grazing beside my field, क्या लिखा है, बिसाइड my field, मतलब कि तुम्हारी गाय क्या कर रही है, चर रही है, बिसाइड my field, मेरे खेत के या मेरे मैदान के बगल में, बिल्कुल बगल में, एकदम नज़दीक होगी। जैसे कि और भी हम कुछ एग्जाम्पल लिख सकते हैं, जैसे कि हमने लिख दिया the my friend Rahul was sitting beside me, मतलब कि मेरा दोस्त राहुल जो है वो मेरे बगल में बैठ रहा है। और भी चीज़ें लिख सकते हैं, जैसे the jackfruit tree was beside was, नहीं बिसाइड ने लिखा वहाँ तो बिहाइंड हो जाएगा। बिसाइड का प्रयोग मोस्टली मोस्टली कहाँ होता है कि बगल के अर्थ में होता है, लेकिन वही सिमिलर इसी से बिसाइड से ही सिमिलर है बिसाइड्स, उसमें बस और बस क्या लगा है, सिर्फ एस का ही प्रयोग हुआ है। और बिसाइड्स का अर्थ क्या है, इन एडिशन टू, मतलब के अतिरिक्त के अर्थ में होता है। जैसे besides this I want two others books, मतलब जो चीज़ इनको मिली है, जो बोल रहा है I want two other books, मतलब मुझे दो और किताबें चाहिए। बिसाइड्स this मतलब जो किताब उसे मिली उसके अतिरिक्त उसे दो और किताबें चाहिए। ये होता है प्रयोग बिसाइड और बिसाइड्स का। आगे देखते हैं बिटवीन और एमंग। देखिए बिटवीन और एमंग का प्रयोग करें तो बिटवीन दो व्यक्ति या व्यक्ति या वस्तुओं के लिए प्रयुक्त होता है। जैसे कि कोई दो व्यक्ति या दो वस्तु हैं तो उनके बीच के लिए बिटवीन का प्रयोग होता है, के बीच के अर्थ में। वहीं एमंग का भी प्रयोग के बीच के ही अर्थ में होता है, लेकिन इसका प्रयोग दो या से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए किया जाता है। जैसे कि लिखा हुआ है it is between you and me, मतलब कि ये जो बात है वो किसके बीच में है, बिटवीन you and मी, तुम्हारे और मेरे बीच में है। My father या his father divided his property, मतलब कि उसके पिता ने अपनी प्रॉपर्टी डिवाइड कर दी, बांट दी बिटवीन आनंद एंड रवि, आनंद और रवि के बीच में। यहाँ पे दो लोग हैं तो दो लोगों के बीच में किसका प्रयोग हो रहा है? बिटवीन का प्रयोग हो रहा है। वही एमंग का प्रयोग क्या है? दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए किया जाता है। जैसे distribute the sweets among the boys, distribute the sweets, मिठाइयों को बांट दो, एमंग द बॉयज़. बॉयज़ मतलब क्या? ढेर सारे बच्चे, ढेर सारे बच्चे हुए ना, तो दो से अधिक हैं, तो यहाँ पे क्या लगा है? एमंग का प्रयोग हुआ है। इसके आगे देखते हैं, देखिए बिटवीन के और कुछ प्रयोग देख लेते हैं नोट्स में। जैसे कि बिटवीन का के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस ऑफ प्रोनाउन का ही प्रयोग होता है। मतलब जैसे कि यहाँ पे लिखा मैंने एग्जांपल में बिटवीन you and मी, न कि you and I. यहाँ पे कभी भी मी के साथ यू तो ऑब्जेक्टिव केस और सब्जेक्टिव केस सेम होता है, लेकिन यहाँ पे आई कभी नहीं आएगा। बिटवीन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस ऑफ प्रोनाउन का ही प्रयोग होगा। प्रोनाउन चार्ट हमने बनवाया था, उसी के हिसाब से आप देख सकते हैं कि ये यू और मी जो एक्टिव पैसिव में बनवाया गया था, वो मी जो है वो ऑब्जेक्टिव केस ऑफ प्रोनाउन है, किसका? आई का। तो यहाँ पे मी ही आएगा, आई गलत माना जाएगा। फिर देखिए बिटवीन के बाद नाउन या प्रोनाउन हमेशा प्लूरल होता है। कभी भी नाउन या प्रोनाउन कोई भी आएगा तो वो क्या होगा? प्लूरल होगा। जैसे बिटवीन these two boys, इन दो बच्चों के बीच में, तो ये जो है ये बॉयज़ है, ये क्या है? प्लूरल है। बॉयज़ जो है वो क्या है? प्लूरल है। फिर लिख रहा है बिटवीन के बाद कभी भी ईच एवरी आदि का प्रयोग नहीं होता है। जैसे कि between each boys, between the boys, ये कभी नहीं आता। ठीक है, each every, sorry between the each boys नहीं आएगा, the boys तो आएगा ही। क्यों? क्योंकि बॉयज़ प्लूरल है और the article है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ईच बॉयज़ आप नहीं लिख सकते, क्यों? क्योंकि ईच बॉयज़ की अगर आप बात कर दोगे तो वो एमंग के लिए हो जाएगा ना, क्योंकि दो से अधिक हो गए। वहीं बिटवीन का प्रयोग आगे देखते हैं तो बिटवीन का प्रयोग दो से अधिक के साथ भी होता है, जब उन व्यक्तियों अथवा वस्तुओं में आपस में स्थायी संबंध अथवा सहयोग का भाव प्रकट होता है। मतलब कभी-कभी क्या होता है, ऐसे आप समझ लीजिए, इसको दूसरे अर्थ में भी समझ सकते हैं कि, कि जो बिटवीन है, between can be use for more than two things of persons, ठीक है, to denote some reciprocal action और रिलेशन। मतलब कि कह सकते हो कि इसका प्रयोग जो होता है कुछ ऐसे कह सकते हो कि जो इम्पोर्टेंट, या कह सकते हो कि अगर कोई चीज़ जो दो लोगों के बीच में बांट रहे थे तब बिटवीन का प्रयोग हो रहा था। अगर हम क्या करते हैं, देखिए ध्यान क्या देना है यहाँ पे कि हमने आपसे कहा कि दो लोगों के बीच में बांटते हैं तो बिटवीन का प्रयोग होता है, दो से अधिक लोगों में एमंग का प्रयोग होता है। लेकिन अगर वही चीज़ हम दो से अधिक लोग हों, लेकिन वो दो से अधिक जो लोग होंगे वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हों या बहुत ही फेमस पॉपुलर चीज़ें हों, तो उसमें क्या करते हैं, वहाँ पे भी हम बिटवीन का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल आपको दिखा रहे हैं, जैसे एग्जाम्पल लें तो क्या लिखा हुआ है, our country India lies between China, Pakistan, Nepal and Bangladesh. तो China, Pakistan, Nepal and Bangladesh, they are four countries, ठीक है, और इनके बीच में ही हम रहते हैं, तो यहाँ पे तो क्या कहते हैं होना चाहिए एमंग, लेकिन ध्यान दीजिएगा ये चारों ही क्या है, पॉपुलर चीज़ें हैं, तो इनके बीच में क्या प्रयोग हुआ है, बिटवीन का प्रयोग हुआ है, सिंपल सी बात है। फिर लिखा है there is a treaty between the four great nations, महान चार देशों के बीच संधि है। तो ध्यान दीजिएगा चार देश हैं लेकिन उनके बीच में भी चार महान देश हैं, तो उनके बीच में भी बिटवीन का प्रयोग होगा। वहीं यदि एमंग के बाद द है तो एमंग की जगह एमंग्स भी लिख सकते हैं, किंतु द न होने की स्थिति में कांस्टेंट साउंड से शुरू होने वाले शब्दों से पहले एमंग और वोवेल साउंड से शुरू होने वाले शब्दों के पहले एमंग्स का प्रयोग होता है। जैसे among you, among them, amongst us. क्यों? क्योंकि ये अस जो है ये क्या दे रहा है, ये स्वर सन, स्वर उच्चारण दे रहा है, वोवेल साउंड दे रहा है, तो इसके पहले क्या लगेगा, एमंग्स्ट लगेगा, न कि among. Amongst our four friends, तो our four friends में भी आवर जो है वो क्या कर रहा है, वो भी वोवेल साउंड दे रहा है, इसलिए यहाँ पे क्या प्रयोग होगा, एमंग्स्ट का प्रयोग होगा। ध्यान दीजिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट है ये, इसमें गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए आपकी, कि यदि एमंग के बाद द है तो एमंग की जगह एमंग्स्ट भी लिख सकते हैं ना, किंतु द न होने की स्थिति में कांस्टेंट साउंड से शुरू होने वाले शब्द के पहले एमंग और वॉवेल साउंड से शुरू होने वाले शब्द के पहले एमंग्स्ट का प्रयोग होगा। मतलब अगर द है तो एमंग की जगह एमंग्स्ट भी लिख सकते हैं, मतलब एमंग और एमंग्स्ट दोनों लिख सकते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं रहेगा। द से जैसे कि लिखा हुआ है एमंग द बॉयज, तो एमंग भी हो सकता है एमंग्स्ट भी हो सकता है। लेकिन अगर कांस्टेंट और वॉवेल साउंड आ रहा है, वहां पे द नहीं प्रयोग हुआ है, ए, ठीक है, द का प्रयोग नहीं हुआ है, तो आपको ध्यान के देना है कि वहां पे वॉवेल साउंड होने पर एमंग्स्ट, कॉन्सोनेंट साउंड होने पर एमंग का प्रयोग होगा, ये आवश्यक है। चलिए आगे देखें तो फ्रॉम, फॉर और सिंस, ये कॉमन चीज़ें हैं। फॉर और सिंस का प्रयोग आपने पढ़ा है परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, ठीक है। देखिए जैसे लिखा हुआ है, ठीक है, तीनों का ही अर्थ हिंदी में से होता है, लेकिन फॉर का प्रयोग समय की अवधि, पीरियड ऑफ टाइम बताने के लिए के अर्थ में होता है। Period of time, period of time मतलब जैसे कि कह सकते हो आपकी one week, two week, three hours, four days, six month, seven years, ऐसे समय जिसमें हम क्या कर सकें, क्लियरिफाई नहीं कर सकें फ्रॉम when to when, कब से कब तक की बात हो रही हो। जैसे कि he has not seen me for the last one weeks, last one weeks की बात कर रहा है तो लास्ट वन वीक कब से, मंडे से कि ट्यूसडे से, कि वेडनेसडे से। It was not clear, ये क्लियर नहीं है, तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं प्रयोग, फॉर का प्रयोग कर रहे हैं। ये इसीलिए पीरियड ऑफ टाइम कहलाता है, not a point of time कहलाता है। He has been giving us food for three days, वो हमें खाना तीन दिन से दे रहा है। अगर मान लीजिए आज मैंने बोला थ्री दिन से दे रहा है, फिर यही बात आप कल कोई बोलेगा तो भी थ्री डेज ही बोल देगा उसको, क्योंकि फोर डेज नहीं समझ में आएगा। लेकिन अगर मैं बोलता कि मंडे से दे रहा है और आज वेडनेसडे था, ठीक है, कल थर्सडे को कोई बोलेगा तब भी मंडे ही बोलेगा, फ्राइडे को बोलेगा तब भी मंडे ही बोलेगा कि मंडे से खाना दे रहा है, तो उससे क्लियरिफाई हो जाएगा कि कब से खाना दे रहा है, वो पॉइंट ऑफ टाइम हो जाता है, ना कि पीरियड ऑफ टाइम रहता है। लेकिन ये पीरियड ऑफ टाइम है कि तीन दिन दिया, ठीक है। वही सिंस का प्रयोग कर रहा है समय की बिंदु, पॉइंट ऑफ टाइम बतलाने के अर्थ में होता है। जैसे कि he has been ill since Saturday last, मतलब कि वे पिछले सैटरडे से बीमार है, तो पिछले सैटरडे से बीमार है, आज अगर मंडे है तो भी दो दिन हुए, ट्यूसडे है तो तीन दिन हुए, थर्सडे है तो पाँच चार दिन हुए, पाँच दिन हुए, ठीक है, ये आपको क्लियर हो जाएगा। I have been living here since 2005, मैं 2005 से यहाँ रह रहा हूँ, तो रह रहा हूँ 2005 से। लेकिन मोस्टली आपको यह ध्यान रखना है कि देखिए अगर ध्यान देंगे आप तो has been, has been, have been, ये किससे क्या है सब, ये परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस ही हैं, ठीक है, जिनमें इनका प्रयोग होता है मोस्टली, और कुछ जगहों पे भी होता है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे देखिए पास्ट, ये प्रेजेंट परफेक्ट है, इसमें भी हुआ है, ठीक है। फिर कह रहा है फ्रॉम का प्रयोग भी पॉइंट ऑफ टाइम के लिए होता है, जैसे सिंस का प्रयोग होता है वैसे ही फ्रॉम का प्रयोग भी पॉइंट ऑफ टाइम बताता है, परंतु इसका प्रयोग प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस को छोड़कर सभी टेंस में होता है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में नहीं होता और सभी टेंस में होता है। लेकिन ये आपको ध्यान क्या रखना है, इसका प्रयोग तब मोस्टली ज़्यादातर इसका प्रयोग वहीं होता है, टू के साथ होता है, जब बीच में किसी समय को दिखाने के लिए, जैसे कि सोमवार से मंगलवार तो मंडे टू ट्यूसडे, तो उसके बीच लिए फ्रॉम का प्रयोग होता है। जैसे he was ill from Sunday to Thursday, वो बीमार था फ्रॉम संडे टू थर्सडे, रविवार से गुरुवार तक, ठीक है। तो यहाँ पे इसका प्रयोग होता है। कुछ इंपॉर्टेंट, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मानी जाती है वो है कि फ्रॉम का प्रयोग और भी कहाँ होता है। देखिए कहते हैं कि कुछ विद्वानों का यह भी मानना है, मतलब कुछ ऐसे जो आज के टाइम में आधुनिक टाइम से जैसे जैसे इंग्लिश का डेवलपमेंट हो रहा है उसके हिसाब से कुछ विद्वानों का ये भी मानना है कि फ्रॉम का प्रयोग हम फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में भी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि सिंस का जो वहाँ पे प्रयोग किया जाता है फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए टेंस में आपने पढ़ा है, ठीक है, वह मुख्यतः समय को दर्शाने के लिए किया जाता है। और क्योंकि सिंस के स्थान पर फ्रॉम का प्रयोग उचित इसलिए होगा क्योंकि जो सिंस है वो बीते हुए समय को दिखाता है, जबकि फ्रॉम आने वाले समय को भी दर्शा सकता है। ठीक है, अब फ्यूचर की हम बात कर रहे हैं तो फ्यूचर में एक कह सकते हो कि आप निश्चित नहीं कर सकते ना कि समय की पॉइंट ऑफ टाइम। फ्यूचर की अगर आप बात कर रहे हो तो फ्यूचर में पॉइंट ऑफ टाइम एक्यूरेट तो हो नहीं सकता, तो इसलिए हम उसकी जगह पर किसका प्रयोग कर सकते हैं, फ्रॉम का भी प्रयोग कर सकते हैं। आज के टाइम में नहीं कभी कह रहे हैं, लेकिन एक समय के साथ ये भी प्रयोग होगा। फिर देखिए ओवर और एबव की बात करें तो ओवर इसका अर्थ ऊपर ही होता है, दोनों का, दोनों का ही प्रयोग क्या होता है, ऊपर के अर्थ में होता है। ओवर का प्रयोग जहाँ होता है जब एक वस्तु दूसरे वस्तु के लंब हो, मतलब कि परपेंडिकुलर, नब्बे अंश को बनाती हो, नब्बे अंश का कोण बनाती हो, तो ओवर का प्रयोग करते हैं। और वहीं एबव का प्रयोग कब होता है, जब एक वस्तु दूसरी वस्तु के ऊपर हो परंतु पहली वस्तु के साथ लंबवत रूप में न हो, तो एबव का प्रयोग होता है। ध्यान रखना है, लंबवत होगी मतलब परपेंडिकुलर होगी, नब्बे अंश का कोण बना रही होगी लगभग, तो ओवर का प्रयोग होगा, और नब्बे अंश का कोण नहीं बना रही होगी तो एबव का प्रयोग होगा। जैसे the plane flew over my head, ठीक है, तो मेरे सिर के ऊपर से निकली, राइट एक्यूरेट सिर के ऊपर से निकली, नब्बे अंश का कोण बना रही है तो होगा। ठीक है, मोस्टली यहाँ पे आप यह भी लिख सकते हो the plane, the plane flew, ठीक है, over the cloud, over the cloud. तो क्लाउड बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा फैला हुआ है, बहुत बड़ा क्लाउड फैला हुआ है, उसके हिसाब से उसके प्लेन क्या होगी, लंबवत होगी। वहीं लिखा हुआ है the sky is above our head, जो जो बादल हैं वो मेरे सिर के ऊपर हैं, तो मेरे सिर के ऊपर कभी लंबवत तो होंगे नहीं कि मेरे सिर के ऊपर लंबवत होंगे। ये कंडीशन जो है, ये ध्यान रखना, ये कंडीशन तभी हो सकती है, mostly plane flew over my head तभी हो सकती है जब प्लेन बहुत ही नीचे होगा। अगर ऊंचाई पे होगा तो वो कभी भी मेरे सिर के लंबवत नहीं निकलेगा। ठीक है, तो मोस्टली आप वहाँ पे, तो वहाँ पे कैसे यूज़ होता है, the plane flew over the cloud, बादलों के ऊपर उड़ा होता है तो क्लाउड के ऊपर होने के कारण लंबवत हो सकता है, क्लाउड के ऊपर होने के कारण लंबवत हो सकता है। वही उसी तरीके से the sky is above our head, वो कभी हमारे लंबवत नहीं होगा, इसलिए वहाँ पे हमेशा किसका प्रयोग होगा, एबव का प्रयोग ही होगा। और फिर से एक बार आप समझ लीजिए कि ओवर का प्रयोग कहाँ हो रहा है, जब कोई वस्तु हमारे सिर के लंबवत है तो ओवर का प्रयोग हो रहा है, और जब कोई वस्तु हमारे सिर के लंबवत नहीं होगी तो उसके पे एबव का प्रयोग होगा। जैसे the fan is hanging dash my head, तो क्या होना चाहिए, ओवर की एबव। देखिए जो फैन है वो डिपेंड करता है, मोस्टली वो हमारे ओवर ही होगा क्योंकि हमारे सिर के लंबवत ही होगा, क्योंकि बहुत दूरी उससे है नहीं, तो वो हमारे सिर के ऊपर हैंग कर रहा है, लटक रहा है, तो ओवर का प्रयोग कर सकते हैं।
देखिए, उसके आगे देखें बिहाइंड और आफ्टर। तो बिहाइंड का प्रयोग पीछे के अर्थ में होता है, जैसे he did not look behind, वो कभी पीछे नहीं, वो पीछे नहीं देखता, ठीक है। The dogs walk behind the its master, जो कुत्ता है वो अपने मास्टर के पीछे दौड़ता है। ध्यान रखेंगे, बिहाइंड का मतलब भी पीछे है, आफ्टर का मतलब के पीछे के बाद होता है, ठीक है। तो आपको क्या रखना है कि पीछे, जस्ट जैसे कि the jackfruit tree is behind the wall of my house home, मेरे घर के पीछे, मेरे घर की दीवार के पीछे क्या है, एक कटहल का पेड़ है। तो the jackfruit tree is behind my, behind the wall of my home, ठीक है। अब वही चीज़ दिखाया, the dog walks behind its master, जो मास्टर के पीछे कौन चल रहा है, अब उसका कुत्ता चलता है, तो बिहाइंड का प्रयोग किया गया है। वहीं आफ्टर का प्रयोग कहाँ होता है, के पीछे या के बाद के अर्थ में होता है। जैसे the constable run after a thief, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। मोस्टली ये आपके एग्जाम में भी आते हैं, कांस्टेबल की जगह पुलिस लिखा होगा, the police ran dash a thief, और यहाँ पे बिहाइंड भी देगा, तो बिहाइंड का प्रयोग नहीं होता, आफ्टर का प्रयोग होता है। क्यों? क्योंकि जो पुलिस है या कांस्टेबल है वो चोर के पीछे दौड़ता है, पीछे नहीं दौड़ता। चोर पीछे नहीं दौड़ता ना, चोर के पीछे दौड़ता है, इसलिए आफ्टर का प्रयोग होगा। She came after sunset, way I after sunset, सूर्य डूबने के बाद आई, तो भी किसका प्रयोग हुआ है, आफ्टर का प्रयोग हुआ है। अबाउट का प्रयोग करते देखते हैं। अबाउट का प्रयोग, अबाउट का प्रयोग मोस्टली अबाउट मतलब बारे में या के बारे में के लिए होता है। जैसे कि टेल मी अबाउट रवि, मुझे रवि के बारे में बताओ। तो अबाउट का प्रयोग कहाँ हुआ है इसके अर्थ में कि बारे, बारे में मतलब रवि के बारे में बताओ, इसके लिए अबाउट का प्रयोग हुआ है। वहीं अबाउट का प्रयोग लगभग के अर्थ में भी होता है, लगभग, जैसे कि it is about four o'clock, मतलब कि लगभग चार बज गए हैं, तो चार बजने के लिए अबाउट का प्रयोग हुआ। लगभग मतलब ये चार बजे नहीं है, लगभग चार बज गए हैं, तो भी हम अबाउट का प्रयोग कर सकते हैं। आगे देखेंगे, आगे देखते हैं बेटा अलोंग का प्रयोग। तो अलोंग का प्रयोग के साथ साथ, के साथ साथ के अर्थ में होता है। जैसे कि a road runs along the railway line, मतलब कि जैसे कि एक साइड मान लीजिए आपकी इधर रेलवे लाइन है, इसी के बगल में रोड भी जा रही है, ये रोड है और इधर रेलवे लाइन है, तो रेलवे लाइन से के साथ साथ रोड भी जा रही है, तो उसके लिए किसका प्रयोग हुआ है, अलोंग का प्रयोग हुआ है। वहीं बियॉन्ड की बात करें तो बियॉन्ड का प्रयोग की दूसरी ओर तथा परे, सबसे इंपॉर्टेंट है परे के अर्थ में होता है। जैसे कि अगर मैं, जैसे कि this syllabus is beyond my limit या बियॉन्ड my mind, तो ये जो सिलेबस है वो मेरे दिमाग के परे है, तो वहाँ पे बियॉन्ड का प्रयोग होगा। जैसे the village is beyond the hill, तो जो my village, जो मेरा विलेज है, is beyond the हिल, वो इस पहाड़ी की दूसरी ओर है, तो बियॉन्ड का प्रयोग हुआ है। वहीं थ्रू का प्रयोग कहाँ होता है? थ्रू का प्रयोग में से के अर्थ में या के सा के हाथ के अर्थ में होता है। जैसे कि the procession went through the main market. तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे मोस्टली थ्रू का प्रयोग कहाँ होता है? जब कोई वस्तु एक तरफ से प्रवेश करे और दूसरी तरफ से निकल जाए तब थ्रू का प्रयोग होता है। जैसे प्रोसेशन, जुलूस, जो जुलूस है went through the main market, वो मेन मार्केट से गया। तो मेन मार्केट क्या है? मेन मार्केट है, मेन मार्केट है, यहाँ से प्रोसेशन मेन मार्केट में प्रवेश किया जुलूस और दूसरी साइड से निकल गया, तब थ्रू का प्रयोग हुआ। में से मतलब एक साइड से गया और एक साइड से निकल गया, ऐसा ना हो कि बीच में रुक जाए और फिर वापस लौट जाए, तब वहाँ पे थ्रू का प्रयोग नहीं होगा। और letter was sent through a peon, देखिए के हाथ मतलब कि पुलिस प्यून चपरासी के हाथ से क्या किया गया, भेजा गया, तो यहाँ पे भी थ्रू का प्रयोग होगा। बाई ए प्यून भी हो सकता था, the letter was sent by a peon, लेकिन के हाथ से भेजा गया इसलिए थ्रू का प्रयोग हो रहा है। चपरासी के द्वारा भेजा गया लिखेंगे तो बाई ए प्यून लिखेंगे, चपरासी के हाथ से भेजा गया तो थ्रू अ प्यून लिखेंगे। ठीक है बेटा, चलिए इसके बाद आगे क्लास हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे।